और खबरों का नए कानून पर बवाल हो गया है अब बात हिट एंड रन केस को लेकर बने नए कानून की करेंगे जिस पर देश भर में कल से ही खुब बवाल मचा है आज बिहार में भी ट्रुक चालकों ने हंगामेदार प्रदर्शन किया कहीं पत्थराव किया गया तो कहीं सडक जाम करके बवाल काटा लिया ट्रक चालकों की हरताल थम गई रफ्तार कहीं किया पत्थराव कहीं लगाई आग नए मोटर वहिकल एक्ट को लेकर पूरे देश समेत बिहार में वहन चालकों ने जम कर विरोत प्रदर्शन किया है नए मोटर वहिकल एक्ट के तहट हीट एंड रन के नियमों के खिलाब वहन चालक गुसे में है और सडकों पर जम कर बवाल काटा गया है ट्रांस्पोर्टर्स के प्रदर्शन की ये तस्वीरे कैमूर की हैं जहां ट्रक चालकों ने सड़क पर उतरकर जम कर भवाल किया इस भवाल में एक कैदी वहन भी फस गया कैदी वहन को जाम से हटाने पुलिस पहुंची तो चालकों की भीड ने पुलिस पर भी पत्थराओ कर दिया इसमें कई पुलिस वाले घायल हो गए है हालाकि इसके बाद पुलिस ने उपद्रवियों को खदेर जरूर दिया कर रहे हैं कुछ हमारे पुलिस कर में को चोट भी आई है हम लोगों से मेडिकल भी करा रहे हैं और हम लोग का सर्जाम लगाए होगी जो बयान दिये हुए है हम महिना के 6000 कमाते हैं ट्रॉक चलाते हैं एकला होता है बेटा है अगर हम जेल जाएंगे दो साल तो सर्जी मेरे घर का परसुषन को क्या करेगा इधर हाजीपूर में भी ट्रांस्पोर्ट एसोसियेशन की हर्ताल के दौरान बवाल हो गया आक्रुशित लोगों ने पुलिस अधिकारी की गारी को रुख लिया और पुलिस के साथ हाथा पाई करने लग लग लिग इस दौरान पुलिस अधिकारी की गारी के सामने लोग घिरोध में लेट हैं हलाकि पुलिस की सकती के बाद उपद्रवी भाग दे हीट एंड रन के नए कानून का छपरा में भी विरोध हो रहा है मसरक के महावीर चौक के पास एसेच पर ड्राइवरों ने अपनी गारियों को सलक पर खड़ा कर दिया इसके बाद सलक पर आगजनी कर जम कर हंगामा किया और केंदर से खानून को वापस लेने की मांगी मामला यह है कि वोधी सरकार का जो ये कानून है एक ड्राइवर के एक्षिगेंट पर साथ साल की साजा इसे हम लोग खुश नहीं है इसके बिरोज में हम लोग आज चक्का जम करने वाले हैं और फूरे इंडिया में चक्का जम करेंगे इधर बगहा में वाहन चालकों ने लगातार दूसरे दिन भी प्रदर्शन किया है जिससे यात्रियों की परिशानी बढ़ गई है वाल में की नगर और बगहा को जोड़ने वाली सडक समय बस स्टेंड पर सननाटा पसरा हुआ है तो वाहन चालकों ने सडकों पर जम कर बवाल भी काड़ा दरसल मोटर वहिकलेक्ट के नए नियमों के मताबिक अगर सडक दुरखटना में किसी की मौत हो जाती है और ड्राइवर फरार हो जाता है तो ऐसी स्थिती में उसे दस साल की सजा के साथ साथ भारी जुर्माना भी भरना पर सकता है ट्रांसपोर्ट एससियेशन इसी का विरोट कर रहा है और केंदर से खानून वापस लेने की मांग कर रहे हैं बिर रिपोर्ट जे मीडिया देश भर के ट्रक डंपर और बस चालक इस समय हरताल पर हैं चालकों का फिरोट केंदर सरकार के नए हिट एंड रन कानून के खिलाफ है जिसमें दस साल की सजा और भारी जुर्माने का प्रावधान है पटना में भारत पट्रोलियम का टैंकर चलाने वाले चालकों ने जौरदार प्रदर्शन करते हुए इस कानून पर पुनर विचार की मांग की है भारत पेट्रोलियम्स का टैंकर्स भी नहीं चल रहा है और जो कानून में जो प्रापधान है इसके बिरोध में और यहां पे देखिए तमाम जो टैंकर्स है भारत पेट्रोलियम के वो यहां पे लगे हुए हैं और यहां पे जो मांग है वो यही है कि पुनर विचार हो इस पूरे मामले पर और गेट पर एक तस्वीर भी चस्पा करके और तमाम जो बाहन चालक हैं उन्हें इत्तला किया गिया है कि वो इस हर्ताल में सामिल हो और अपनी आवाज जो है वो मजबूत करें हखा मांग रख कस लेगा तब हम लोग चलाएंगे आनीफा नहीं गाड़ी चलाएंगे कानून बापस ले सरकार से मांग prag यह तमाम सारे लोग हैं वो स्टेरेंग चोड़ दिये हैं और अश्पष्ट कह रहे हैं कि उनकी बात मंघी जाए आनने था गारी नहीं चलेगे देखे तमाम लोग जो हैं अपनी आवाज बुलंद कर रहे हैं कि जो कानून में प्रावधान है उसमें बदलाब किया जाए कानून पर प्रावधान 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 प्